हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel online coaching tips में। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे berojgari bhatta के बारे में। जी हाँ दोस्तों, झारखंड सरकार के द्वारा अब berojgari bhatta देने का निर्णय लिया गया है, ठीक है। जी हाँ दोस्तों, झारखंड के सभी जिलों से ये नोटिस निकल कर आ रही है कि आप लोग आवेदन कर सकते हैं berojgari bhatta के लिए, आप अपना आवेदन कर सकते हैं। सभी जिलों से यह नोटिस निकल कर आ रही है, ठीक है। तो आप कैसे आवेदन करेंगे, इसकी क्या प्रक्रिया है, क्या योग्यता है, क्या इसका उम्र सीमा है, ठीक है। तो कि कैसे आपको फॉर्म भरना है, कहाँ आपको फॉर्म जमा करना है और किस तरह फॉर्म आपको भरना है, ठीक है। इसका सारा कुछ डिटेल्स हम आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, ठीक है। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक बने रहिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, ताकि इस तरह का जो भी ऑफिशियल अपडेट आएगा आपको तुरंत मिल जाएगा, ठीक है। आपको तुरंत ही आपको मिल जाएगा। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी को यह जो berojgari bhatta है सभी को इसका लाभ मिल सके, ठीक है। तो चलिए मैं आपको दिखाते हैं कि एक पलामू जिला से ये निकल निकल कर आई आई है कि आपको कैसे berojgari bhatta भरना है, ठीक है, कैसे आपको फॉर्म भरना है, कहाँ जमा करना है, ठीक है। इसकी सारा कुछ डिटेल्स हम आपको स्टेप बाय स्टेप इस चैनल पर बात करेंगे, ठीक है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि झारखंड सरकार श्रम नियोजन प्रशिक्षण एवं कौशल विकास विभाग जिला नियोजन पलामू, ये पलामू से आपका ये आवेदन निकला हुआ है, ठीक है। अभी धीरे धीरे सभी डिस्ट्रिक्ट्स में आपको आवेदन करने की जो है कि समय मिल जाएगा, ठीक है। धीरे धीरे सभी डिस्ट्रिक्ट में आपका ये berojgari bhatta का लाभ मिलने वाला है, ठीक है। तो ये ये जो योजना है, इस योजना का नाम है मुख्यमंत्री प्रोत्साहन योजना। इसी इसी के तहत आपको इसका जो berojgari bhatta मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि राज्य सरकार राज्य में बेरोजगारी समस्या के समाधान के लिए राज्य के शहरी एवं ग्रामीण बेरोजगार युवाओं को रोजगार से जुड़ने एवं सहायता प्रदान कर करने के उद्देश्य से वर्तमान सरकार द्वारा सहायता राशि उपलब्ध कराना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि योजना का, इस योजना का नाम है मुख्यमंत्री प्रोत्साहन योजना। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इसकी योग्यता क्या रखा गया है, ठीक है, इसकी पात्रता क्या है, इसका आवेदन की प्रक्रिया क्या है, कौन लोग इसको भरने के लिए एलिजिबल है, ठीक है, कौन लोग अब भर सकते हैं, इसको आवेदन कर सकते हैं, इसका लाभ ले सकते हैं, ठीक है। तो इसकी योग्यता क्या है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि राज्य के विभिन्न विभागों द्वारा संचालित कौशल प्रशिक्षण के तहत अल्पकालीन प्रशिक्षण, सरकारी आईटीआई, सरकारी पॉलिटेक्निक, अन्य सरकारी व्यावसायिक पाठ्यक्रम जो national skill qualification framework से एलिगेंट हो से उत्तीर्ण एवं सरकार के द्वारा स्थापित मानकों पर सफलतापूर्वक प्रमाणित होना चाहिए, यानी कि सरकार से जो है कि प्रमाणित होना जरूरी है, ठीक है। जैसे कि आप आप जैसे आईटीआई किए हैं तो आप आप इसका लाभ ले सकते हैं, अगर आप पॉलिटेक्निक किए हैं तो आप अपना इसके योजना का लाभ ले सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आप पात्रता पात्रता में क्या दिया गया है कि आवेदक बेरोजगार होना चाहिए। आवेदक जो है कि आप एकदम बेरोजगार होना चाहिए, कोई उसके पास सरकारी नौकरी नहीं होना चाहिए, कोई भी बिजनेस नहीं होना चाहिए, ठीक है, बिजनेस नहीं होना चाहिए, कोई भी अपना प्राइवेट में अपना वर्क नहीं कर सकते हैं, ठीक है। वो एकदम पूरा एकदम बेरोजगार होना जरूरी है। आवेदक ना तो सार्वजनिक से जुड़े हो ना ही स्वरोजगार से जुड़े हो, ठीक है। आवेदन झारखंड के नियोजनालय में निबंधित होना चाहिए। आवेदन जो है कि ये नियोजनालय में जो है कि रजिस्टर्ड होना जरूरी है, ठीक। योजना हेतु चिन्हित पाठ्यक्रम के लिए निर्धारित अर्हताओं के अनुरूप शैक्षणिक योग्यता होना चाहिए। शैक्षणिक योग्यता होना अनिवार्य है, ठीक है। झारखंड राज्य का निवासी होना चाहिए, यानी कि वो इसका झारखंड राज्य का डोमिसाइल होना चाहिए, ठीक। किसी ऐसे किसी ऐसे अपराध से अभियुक्त ना हो जिसकी वजह से 48 घंटे इससे अधिक से कारावास की सज़ा हुई हो, यानी कि कोई भी आपका केस वोस नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो इस योजना का लाभ हेतु किसी प्रकार का दोहरीकरण ना हो, स्वयं का बैंक खाता होना जरूरी है, आधार कार्ड होना जरूरी है, तभी आप अपना इसका लाभ ले सकते हैं। नियोजनालय में निबंधन की तिथि को आवेदन की आयु 18 वर्ष से अधिक और 35 वर्ष से कम होना चाहिए, यानी कि आप किस किस की इसकी योग्यता क्या है, मतलब इसका उम्र सीमा क्या है कि 18 से अधिक होना चाहिए और 35 से कम होना चाहिए, तभी आप आपके इस योजना का लाभ ले सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप आवेदन की प्रक्रिया जो है क्या क्या बताया गया है कि आवेदक ने जिस विभाग शैक्षणिक संस्था से प्रशिक्षण प्राप्त किया है उस विभाग में विहित पत्र में शपथ पत्र सहित आवेदन करेंगे, यानी कि जिस जिस संस्थान से आप प्रशिक्षण किए हैं, जिस स्थान से आप अपना पढ़ाई किए हैं, उसी वहीं पर अपना इस आवेदन को भर के आपको जमा करना है, ठीक है। पत्र के अनुसार अर्हता के आवेदन के लिए रुपये पाँच हज़ार प्रति वर्ष एक वर्ष के लिए दिया जाएगा, ठीक है। एक वर्ष के एक वर्ष में आपको पाँच हज़ार रुपया दिया जाएगा और, और विधवा परिवक्ता आदिम जनजाति दिव्यांग के लिए राशि पच्चीस पचास प्रतिशत अधिक होना जरूरी है, यानी कि ऐसे में आपको पाँच हज़ार रुपया सालाना दिया जाएगा, एक वर्ष में आपको दिया जाएगा, ठीक है। और जिस जो विधवा है, परिवक्ता है, दिव्यांग है, उसको पचास प्रतिशत एक्स्ट्रा दिया जाएगा, यानी कि उन लोग को साढ़े सात हज़ार रुपया दिया जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आप आप देख सकते हैं कि आप फॉर्म किस तरह भर सकते हैं, ठीक। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जानकारी दिया गया है कि विशेष जानकारी है तो जिला नियोजन कार्यालय पलामू से संपर्क कर सकते हैं, यानी कि आपको पूरा जानकारी लेना है, कोई भी जानकारी लेना है तो आप पलामू से पलामू में जाकर आपका कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। उसका जो कार्यालय है, जो उसका ऑफिस है, वहाँ पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। फिर यहाँ पर बताया गया है कि पलामू जिला के तमाम शहरी एवं क्षेत्रीय ग्रामीण क्षेत्र के बेरोजगार से अपील है कि अपने अपने विभाग संस्थान में आवेदन कर उक्त योजना का ज़्यादा से ज़्यादा लाभ उठाए, मतलब सभी सभी डिस्ट्रिक्ट्स में अपना लाभ उठाइए, ठीक है। फिर यहाँ पर यहाँ पर आपको एक फॉर्म मिल जाएगा, फॉर्म आपको आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा कि कैसे आपको फॉर्म को भरना है, ठीक है। डाउनलोड करने के बाद प्रिंट आउट निकाल कर आप अपना भर सकते हैं, ठीक। तो नहीं यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसका जो फॉर्म है, फॉर्म आपको डाउनलोड करना है, इसका ऑफिशियल वेबसाइट से आप अपना फॉर्म डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। पलामू जिला का जो भी ऑफिशियल वेबसाइट है, ठीक है, वहाँ पर आप जाकर इस फॉर्म को डाउनलोड कर लीजिएगा, तभी आपको ये फॉर्म मिल जाएगा, ठीक है। फॉर्म को आपको भर के आपको जमा करना होगा, ठीक है। अभी ये पलामू ज़िला का निकला है, अब धीरे धीरे सारे जिला में आपको इसका आवेदन करने को कहा जाएगा, ठीक है। तो अभी सारे ज़िले का आप लोग उसका ऑफिशियल वेबसाइट से आपको चेक कर चेक करते रहिएगा, ठीक है, कि कहीं आपको आवेदन करने का जो निकल ना जाए, ठीक है। तो आप अपना सारा इसका जो ऑफिशियल वेबसाइट है आपको चेक करते रहना है, ठीक है। तो आपको हम यहाँ पर दिखाते हैं कि इसको फॉर्म को कैसे फिल करना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मुख्यमंत्री प्रोत्साहन सहायता राशि प्रदान इसका विहित पत्र, ठीक है। आवेदक का यहाँ पर नाम आपका भरना है, यहाँ पिता का नाम भरना है, यहाँ माता का नाम भरना है, यहाँ आपका जन्मतिथि डेट ऑफ बर्थ यहाँ भरना है, ठीक है। यहाँ पर कोटि, यहाँ पर अपना लिंक मतलब आपको भरना है, महिला या पुरुष जो भी है, यहाँ पर आपको कोटि भरना है, ठीक है, मतलब जाति आपको भरना है। यहाँ पर नियोजन का नाम लिखना है कि किस किस डेट को आप रजिस्ट्रेशन किए हैं वो अभी आपको यहाँ पर लिखना हुआ, इसका स्थायी पता लिखना हुआ पिन पिन कोड के सहित, ठीक है। स्थायी पता मतलब जहाँ पर आपका स्थायी पता है, या वर्तमान पता मतलब जब जो अभी जहाँ पे आप अभी रह रहे हैं उसका यहाँ पर पता लिखना है, ठीक है। निवास यहाँ पर आवास जो डोमिसाइल है या नहीं इसको भरना है, यहाँ पर मोबाइल संख्या भरना है, या आधार नंबर भरना है, या ईमेल आपका देना है, या आधार लिंक बैंक खाता संख्या आपको देना है। जिस खाता में आपका बैंक आधार लिंक है उसी को आपको देना होगा, ठीक है। यहाँ पर बैंक का नाम देना होगा, यहाँ पर I F S C code देना होगा, ठीक है। यहाँ पर शैक्षणिक योग्यता का प्रमाण पत्र संलग्न करना होगा, ठीक है। जितने भी आपको शैक्षणिक पत्र का जो भी आपका क्वालिफिकेशन है सभी आपको यहाँ पर देना है और उसको अटैच करना है। जो भी आपको दीजिएगा उसको जेरॉक्स करके आपको अटैच करके आपको फॉर्म को भरना है, ठीक है। यहाँ पर आपको यहाँ पर दिया गया है कि शपथ पत्र, यहाँ पे शपथ पत्र में दिया गया है कि झारखंड राज्य के निवासी अधिवास हूँ, किसी रोजगार स्वरोजगार से जुड़ा नहीं हूँ, किसी नियोजन से किसी अपराध में सजा प्राप्त नहीं हुई है, ठीक है। मैं यहाँ पर खाली स्थान जो है कि आपका नाम भरना है, जिस आवेदन जो भी आपका ये आवेदन करे करेंगे वो अपना यहाँ पर नाम लिखेंगे, यहाँ पर आपका आवेदन का ये सिग्नेचर करेंगे, ठीक है। आवेदक का हस्ताक्षर यहाँ पर आपको करना है, ठीक है। यही अपडेट आप लोग को देना था, ठीक है। ये पलामू जिला का निकला हुआ था, ठीक है। जो भी जो भी डिस्ट्रिक्ट का निकलेगा सारा कुछ डिटेल्स हम आपको इस वीडियो में इस चैनल पर आपको मिल जाएगा, ठीक है। जो भी डिस्ट्रिक्ट का निकलेगा धीरे धीरे सभी डिस्ट्रिक्ट का ये आवेदन करने को कहा जाएगा, ठीक है। बेरोजगार भत्ता सभी डिस्ट्रिक्ट को, डिस्ट्रिक्ट के स्टूडेंट को आपको मिलेगा, ठीक है। तो चलिए मैं वीडियो का यहीं पर अंत करता हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि इस तरह का जो भी ऑफिशियल अपडेट आएगा मैं आपको तुरंत प्रोवाइड कर दिया कर दिया जाएगा, ठीक है। इस चैनल पर आपको तुरंत ही मिल जाएगा, ठीक। चलिए मैं वीडियो का यहीं पर अंत करता हूँ। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।